वेलकम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप सबों का स्वागत है प्रिविए सेर्स के क्वेस्टिन्स को मैं लगातार सॉल्व कर रहा हूं और ये सेट डेटा इंटर्पेटेशन का चैप्टर बेस सेट है पार्टनर सिफ साहेदारी पर है और SBI कलर में एक्जाम 2018 का आया अमर सर कॉंपेटिटिव एक्जाम से आप इससे डाउन्लोड करके देखेंगे और ट्रेक्टिस करेंगे तो आईए ये डियाई शुरू करते हैं ये पार्टनर सिफ साहेदारी पर आधरित है पाई डाग्राम है पहले इसको देखिए समझे डारेक्शन है पाई चार्ट ग in terms of percentage out of total investment of five different persons study the questions carefully and answer five different persons a,b,c,d,e है इनका total investment रुबीज 80,000 है और उसके percentage के रूप में ये दिया हुआ है जैसे A का investment 25% है तो 80,000 का 25% आप बोलेंगे 20,000 और उसी तरह से बाकी सभी आप इसका percentage जो है उसके अधार पर value निकाल के लिख भी सकते हैं और नहीं भी वैसे ही इतना आसान data है कि नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा ठीक है तो चलें कुमारा first question, B and E started a business together, चलें B and E ने business शुरू किया, B left the business 9 months after starting, तो रूप जाते हैं क्योंकि capital के ratio में profit का distribution होता है तो first of all, हम B और E का note करते हैं कि आखे investment क्या है क्योंकि वो तो हमें पता है, B का investment 35% of 80K, 80,000, 80K, 70% of 40K, 28,000, हम दो 1000 में रहने जाते हैं, जबकि E का जहां तक सवाल है, वो 15% of 80K, 8 and 4, 12, 12K, 12K, इसके साथ ये business शुरू होता है, अगर time different है तो same बनाते हैं, B left the business 9 months after starting the business, इसका मतलब भी 9 months तक business में रहा, उसके बाद कुछ कहा नहीं गया, that means की business, when year चला, find the difference between the profit share of B and E, if total annual profit is Rs. 15,400, ये partnership का एक simple question है, जो DA के safe में दिया हुआ है, यानि E पूरे 12 months रहा, अब आप इसको cancel कीजिए, इस ratio में था, इस ratio का मतलब 9 का जहां तक सवाल है, 3 यहां भी है और 3 यहां भी है, और ये 4 से 7 times, यानि 7 is 2, 4 के ratio में इनके investments थे समान समय में, और इसे लिए profit का ratio भी होगा, total profit इन दोनों का दिया हुआ है, और हमसे difference पूछा है, कहने का मतलब यह है, कि total अगर हम बोलते हैं, तो total का मतलब 7 plus 4, 11, और उसमें जो difference बोलते हैं, तो difference क्या है, 3, 7 और 4 का difference 3, हमें ये दिया हुआ है, और ये पूछा है, ये दिया हुआ है, ये कितना है, रुपेश 15,400, आप देखिए, ये कितना times है, 11 से कटेगा न, 1400, यानि ये 1400 times है, यानि is equal to रुपेश 4200, बोलें, ये partnership का एक simple question है, ओके, इसके बाद आईए, second question, A and D started a business together, ओके, A and D, after 6 months A, रुपेश जाईगी, capital तो लिख ले, A and D, A and D का जहां तक सवाल है, A का investment 25% यानि 20K है, 20,000, K लिखने के जरूत नहीं है, 20,000 है, थेक है, ये कितने दिनों तक रहता है, और D का investment 10% यानि 8,000 है, ठीक, after 6 months A is replaced, तो A तो हट जाता है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि A तो 6 months ही रहा, okay, replaced by C, C आता है, अगर C आता है, तो इसका मतलब 6 months के बाद ही हुआ रहा, D left the business after 2 months of A is living, तो A 6 months के बाद leave करता है, और 2 months के बाद अगर D leave करता है, तो ये 8 months रहा, ठीक है, C का investment, तो C का investment 15% of 80K, 30% of 40K, यह दी बोलिए, तो 12K, होगा न, बोलिए, ये C का 15%, 12K और ये, Y, C worked for total X months, वो तो कहा, X months, हो गया, ये ratio होगा, इसको थोड़ा simple कर सकते हैं, किस से करें, तो आप देखिए, 4 से करते हैं, 5, यानि ये 30, is to 16, is to 3X, इस ratio में profit का distribution होगा, क्या दिया है, out of the total profit of Rs. 13,050, A got Rs. 6750, अक्सर क्या होता है, total के साथ A का ratio लेते हैं, थोड़ा बड़ा होता है, क्यूं, हम A और B और C का क्यूं न ले ले, यानि हम A और B और C, इसका क्यूं न ले ले, तो A का अगर 30 है, तो B और C का 16 प्लस 3X है, और A का यदी 6,750 है, तो total में अगर 13,050 में less करें, कैसे less करेंगे, 50 पहले हटा देजिए, तो 13,000 में 6,700, 7,000 पर खड़े हुए, तो 6,300, यानि 6,300, यह B प्लस C का profit है, इसी ratio में होगा, इसी को solve करेंगे, solve for a tank से करना है, बताता हूँ कैसे, देखे, सबसे अच्छा यह है कि हम कहीं से भी ले, मान लिजिए, इसको cancel करें, 4 से multiply करतें, 4 से multiply करेंगे, तो बड़ा सुंदर नंबर बनेगा, 6,4 जा, 24 और 3, 2700 होगा, और यह रहने दीजिए, 6, 13, 24, ऐसा करने से, 4 से multiply करने पर, अब दिखिए क्या होता है, आराम से, आराम से आप cancel कर सकते हैं, 28, यानि आप क्या देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, 16 x, 16 प्लस 3 x, डारेक्ट लिखते हैं, कि 3 x is equal to क्या होगा, 28-16, यानि कि 12, यानि कि 12, यानि कि, x is equal to 4, बोले, होगा कि नहीं, x is equal to 4, ठीक है, देखिए, x is equal to 4, यह आप से पूछाता है, what is the value of x, ठीक है, और इसके बाद आईए, थर्ड कुस्चन, जो इसका थर्ड कुस्चन है, a, f, and c started a business together, तो capital लिख डालते हैं, a, f, and c started a business together, f का तो नाम नहीं है, तो f invested 4,000 more than the amount invested by c, यह कह दिया, यानि कहने का मैंकि यह हुआ, कि हम a लिखते है, f लिखते है, c लिखते है, a का investment 20k है, c का investment 12k है, तो f का investment 4,000 more है, तो 16k है, यह होगा कि नहीं, clear, अब time interval, f left the business after 6 months of starting of the business, तो इसका मतलब f जो है, वो 6 months रहा, okay, after 2 months more, c left, after 2 months more, c left the business, यानि 8 months तक c रहा, out of the annual profit, यानि एक के बारे में, कुछ नहीं कहा गया, इसका मतलब यह, पूरे 12 months रहा, जल्दी बताएए, फिर out of the total annual profit, A and C together got to wage 8,750, then find the total annual profit got by all the three together, ठीक है, तो इसको थोड़ा easy बनाते हैं, cancel करते हैं, simple बनाते हैं, सबसे पहले देखिए, हम लोग किस से cancel करें, बोलिये, 12 से करते हैं, 12, 12, और 6 into 2, 12, ऐसे, करते हैं, और उसके बाद 4 से cancel होगा, यह 5 times, 4 से यह 2 times, 4 से यह 2 times, यानि 5 is 2, 2 is 2, 2, आप देखिए, हम लोग को यह दिया हुआ था है, A और C का, तो A plus C क्या होगा, तो A plus C 7 होगा, और हमसे तीनों पूछा है, A, F plus C, तीनों का पूछा है, तो तीनों का क्या होगा, 9, जल्दी बताइए, 7 is given, रोपेश, 8,750, हम लोग जानते हैं, 125, 7 जा होता है, 8,75, यानि कि यह into 125 और यह 0, यानि 1250, 8 times 10,000 होता है, मैं पता है, तो 9 times एक और आड़ करतेंगे, इतना ही तो, इतना ही तो, यानि 10,000 और 1, 11,250, जल्दी बताइए, 11,250, ए इस दाइंसर, ठीक है, समझ में आ गया, ओके, यह partnership का chapter of SDI, है, जो की, आया हुआ है, इस तरह के experiments होते रहेंगे, SBI clerk का, जो main exam होता है, उसका भी अपना एक standard है, लेकिन, chapter पर आपका command है, depth है, concept की clarity है, तो exam में कोई दिक्कत नहीं होगी, बलकि यह आपके लिए, ज्यादा opportunity पैदा करेगा, आपके other जो opponent हैं, उनकी उतला में, all the best.